अरे यार बेबी सुबर सुबर क्या आफ़द आ गई क्या बेबी हां क्या बेबी तुम्हें कुछ पता भी है मेरे घरवालोंने मेरे रिष्टा फिक्स कर दिया है बताओ मैं क्या करूँ आप अरे स्वीटी शर्मा आप चिंटा मत करिये आप शादी करके इस पंकर शर्मा के घर ही आएंगी सोच लो आज मेरे घरवाले मेरे लड़का देखने जा रहे हैं और अगर तुमने अपने घर पर बात ने कीना तो मैं सीधा तुम्हारे घर ही आजाओंगी अच्छा कर दो यार और सुनो सुमा सुमा एक किस दो ना हट चैले अपने घर पर रिष्टे की बात करियो फिर लियो किस यार हमेशा बस भड़कती रहेगी उठ जा तरे पापा ने तरे रिष्टा पक्का कर दिया शर्मा जी की बेटी के साथ आज ही देखने आएंगे शर्मा जी की बेटी के साथ कुझा कंजर क्या शर्मा जी की बेटी से मेरा रिष्टा फाइनली पापा ने रिष्टा करा है भी तो मेरी गल्फ्रेंट से वाँ वज़ा आगया सुन बिटा बस पापा आप कुश मत बोलिये मम्मी ने मुझे सब बता दिया है आज तक इस घर में वैसा ही हुआ है जैसा आपने कहा है और आगे भी वैसा ही होगा अच्छा आज पहली बार ऐसा हुआ है कि एक बार मेरी बात मागिया चल तो रेडी हो जा उन्हें निकले एक गंटा हो गया वो कभी भी पहुच्चा होगे आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे वो लोग कहीं दूर से आ रहे हूँ हाँ क्यों तेरे घर के पास रिस्ता थोड़े ना मिलेगा हमारे तरफ से बात फाइनल है रिडी हो जा वीडियो को एंड तक देखना बहुत मज़ा आने वाला है क्योंकि मेरी बहुत ज़्यादा बजने वाली है बेटा देखना फोन में कुछ डाउनलोड नहीं हो रहा कब से एक वीडियो डाउनलोड पर लगा रखी है हो ही नहीं अभी तक अरे पापा आपके फोन की मेमरी फूल एक लिए स्पेस नहीं है आप यूसी ब्राउजर यूस करो ना यूसी ब्राउजर इतना सब कहां पता है मुझे बेटा अरे पापा यह देखो यह है यूसी ब्राउजर जिसमें आज कल एक नया फीचर आया है यूसी ड्राइब जिसमें आपको लॉग इन करने पर 20 GB तक फ्री ओनलाइन स्टोरेज मिल सकती है जहां पर आप कुछ भी डाउनलोड करके स्टोर कर सकते हो बस एक टैप में बस आपको लॉग इन टो यूसी ब्राउजर करना है वा बेटा फिर तो आज ही सारी वीडियो बेटा बाकि सारे काम बाद मैं पहले फॉन में अप्लीडियसिन डाउनलोड कर लेता हुआ हूँ मम्मी यह एजो शर्माजीं है यह हमारे एरिया वाले शवरमाजी नहीं है क्या क्या मतलग मा यह जो रिश्ता देखने आरे हैं हमारे पडोन सी शर्मा जींक्या अरे नहीं अब मैं यहां क्या करना ही थी तु जल्दी रेड़ी हो जा हलो जल्दी मेरे घर आजा वरना मेरी वॉट लगने वाली है अब भाई टेरेटर लगने भी चाहिए अबे यार मैं मजाक के मूड में नहीं हूँ सुनियार मुझे न लड़की वाले देखने आ रहे हैं तु कुछ भी करके उन्हें यहां से भगा दे तू बताना क्या करूं उन्हें भॉम शोडवाद हूँ नहीं ठ्रक्सर ठकवा देता हूं अबे तू पागल है क्या यह मरवाना नहीं है उन्हें बस यहां से भगाना है की के बाई रुक टू फिर अरे कब आएंगे यह समर रुकिये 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 क्या हुआ क्यों रोक रहे हो आप गलत जगा आगए गलत पर तुझे कैसे बता हमने तो उससे अभी रास्ता पूछा ही नहीं आप लोगों को देखे में पचान गया आपको पंगत के घर जाना है ना तो आप गलत आगए हैं अच्छा एक दो गली आगे आगे होंगे अरे नहीं अंकल आप चार कुलमेटर आगे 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 हैं बापिस चले जाओ पक्का ना है अंकल जी थैंक्यू बेटा अरे नहीं अंकल जी कमाल कर रहे हैं ये तोमारा फर्ज है बस भाई तेरा काम कर दिया मैंने वाँ मेरी जान आजा घर पे आज पार्टी दोंगा तुझ बढ़िया वाली है ठीक है बाई बस में कप्ड़े में जलके आरो फिर तो पार्टी करेंगे आजा तू पागल है त् बेटा बस पंदरा मिनिट में आने वाले हैं वो लोग जल्दी से त्यार हो जाओ आप लोगों कवाने में कोई प्रोब्लम तो नहीं हुई क्या बताए मिल गया था कोई मनूस आपके गर के सामने से चार किलोमेटर दूर बेज दिया हमें अरे कोई बात नहीं ये आजकल के बच्चे भी ना हमें तो बहुत पसंद आया जी लड़का ओ पार्टी वो गुड्डू आया मैं उसे मिलकर आता हूँ अब मेरा फ्रेंड आया ना अब यार कुछ तो सोच ले अगर मेरी शादी उससे हो गई ना तो सुईटी मुझा जान से मार दीगी और मेरे सारे बाल नोच लेगी भाई कुछ सोच बे यार मैं सोच रहा हूँ ना अब क्या आहिंस्साइन बज जाओं पर सुनना वो लड़के भी बाल फुम गई है तो उसके पास जा और उससे बोल कि तेरी कोई गल्फ्रेंड है अगर तू ने इससे शादी कर ली तो तेरी गल्फ्रेंड तेरी होने वाली पत्नी की टुकड़े टुकड़े करके लाश की बाल नोच देगी पर लेकिन वो तो मुझे ना तुमसे कुछ इंपोर्टेंट बात कहनी है अगर आपको जोर से आये तो पहले आप चले जाहिए ठीक है मैं चला जाता हूं एक लड़की कोई तो भगाना है यू कन डूइट यस पंकर यू कन डूइट अब तो भगा के रहूंगा इसको मैं सिम्रन वो ना मुझे तुमसे कुछ कहना है मैं ये शादी प्लीज आप इस शादी के लिए मना कर दीजे प्लीज वा मेरा तो काम हो गया पर मैं क्यों मना करूं आप मना करिये ना शादी तो आपको नहीं करनी है समझे प्लीज मेरे मा बाओ जी ने जो मेरे लिए लड़की देखिया मैं उसे ना नहीं कर सकता और मुझे तो वैसे भी आप पसंद है मैं अपने मा बाओ जी की बात को बिल्कुल भी मना नहीं कर सकता मैंने तो आगे की सपने तक देख लिया है बच्चों के नाम तक सोच लिया है और अगर आपको ये शादी नहीं करनी है तो आप जाके ना बोल अब कुछ मत बोली मेरे प्राणात मुझे आप जैसा ही पती चाहिए था अबे मेरी गल्फ्रेंड मेरे बाल नोच के मार देगी मुझे शेतर मर गए अबे ये इसना खुश होके को गई है कि शादी तोड़वाने आए थे सेट कैसे हो भाई अबे यार बैंड बज गई ये बढ़िया हो गया शादी में बैंड का कर्चाब होत होता है अबे ओए मेरे को ये ना हर बात पे मजाग पसंद दिये चल निकल यहां से पूर्यों पूर्यों में मच्छर ने काट लिया बेटा ये लड़की कौन है ये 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 तो गुड़ू की बहन है हाँ जी मेरी बहन है क्या नाम है इसका सीमा रेखा सीमा रेखा नाम है अच्छा नाम है ना मा हाँ सीमा रेखा सीमा रेखा आप जाओ गुड़ू के साथ अंदर अराम करो गुड़ू अपनी बहन को ले जा जाओ सीमा रेखा मा मैं भी अंदर जा रहा हूँ अरे बिटर रिंग तो पहन जा वो मा मा हाथ में मच्छर ने काट लिया ना तो खाज हो जाएगी थोड़ी देर में पहन लोगा अभी आया ओए पंकज तूने तो शादी में बुलाया नी वो तो भलाओ इस गुड़्डू का जिसने मुझे इन्वाइट किया अबे हरामी गुड़्डू तुझे जरूरी था इसको यहां बुलाना मैं वैसी कम परिशान हूँ क्या भाई अच्छा थोड़ी लगते या अब मैं जैसा जैसा कहता हूँ तू वहां जाके वैसा वैसा कर अच्छा अब टेक जो इसने कर है जैसे वो तो बहुती बैटरीन हो रहा है यार तुम प्लीज बैठो मेरी बात सुनो बैठो मैं बताता हूँ नमस्ता अल्डी जी नमस्ते बिटा आओ बैठो एक मिनट मैंने देखा है तुमें शायद कहीं नहीं नहीं अच्छा वो लड़का जो रास्ता बताता है हाँ हाँ भाई अरे वो इना जो देखने में ऐसा बेफकूफसा है हाँ भाई तो वो पता ही था वो मेरा छोटा भाई है तुम से भी छोटा है हाँ पस ऐस डो इंच छोटा है वस मिर से क्यार वो सब छोड़ी है न आप पता ही है और बेटा पंकच के बारे में बताओ कुछ अरे आंटी जी अब पंकच के बारे में क्या बताओ बहुत ही नेक इंसान है पस हाँ कभी कभी शराब पी कैसे गालिया दे देता है पर अब होने वाली सास को थोड़ी गाली देगा अच्छा और उसे देखने में क्या पसंद है बेटा यही सास बहु की बखलोलिया अच्छा अरे आंटी जी उसको सासों से इतनी नफरत है हर टाइम क्याते रहत है कि सासों की तो सास ले लूँआ क्या बेटा अरे आंटी जी डरिये नहीं आपकी बात थोड़ी कर रहे है वो तो टीवी वाली सासों की बात करता है पंकज और क्या-क्या शौक हैं पंकज की बेटा अरे आँटी जी अब शौकों के बारे में क्या बताऊँ आपको बस हारे इश्मा का डांस देखी आते पिश्मा कॉन सी बड़ी बात है वो तो पंकच के पिता जी भी देखिये थे क्यों अंकल जी? आ बेटा, बिल्कुल सही बेटा मतलब ये भी बाप भी? हाँ, और जब तक तेंचा लड़कियां पंकच शाम को घर ना ले आए ना तब तक अंकल जी उसे घर में निगुसने देते क्यों अंकल जी, सही कहा ना? आ बेटा, सही कहा रहा तू और मिठाई कि लाओ, इदर कुछ बोल नहीं मत दो बजाएसे इनके मुँमें मिठाई बरते चले जाओ गुद्दू, तू जा, तू भी सबके मुँमें मिठाई बरते ठीक है, जा माफ करिएगा बेहन जी, हमें नहीं पता था कि आपका लड़का इतना होनहार है जी जरूर, वो तो है, लड़का किसका है आप तो बिलकुल चुपी रहिए, सब पता है हमें आपके बारे में और माफ करिए, अब ये शादी नहीं हो सकती क्यों बेहन जी, हमने तो देज की बात भी नहीं की नहीं, वो तो बात ही नहीं है अच्छे आ, माफ कीज़ेगा, वो मिठाई में देशी जी नहीं तना, इसलिए नहराज हो आप वो भी नहीं है, आपने अपने बेटे को बिगाड़ी इतना रखा है, हर चीज में उसका साथ देते हैं हाँ, ये तो अब हर बाप का फर्ज है पर इसका मतलब ये नहीं है कि उसके साथ बैठके रेशमा का डांस देखें हाँ तो, क्या हर्ज इसमें एक मिनट, किसका डांस? क्या बोल रहा है आप? बेवी, तुम रुको, मैं सब सही करके आता हूँ, तुम यही रुको एक मिनट, मैं सब को सब समझाता हूँ तु चुपकर और आपको किसमें का ये रेशमा का डांस देखता है? गुडडू ने आऊटी, मैं चो डांस लिटिया डांस वाली रेशमा की बात कर रहा था पर हाँ, वह लड़की लाने वाली बात वो पंकन ने कही थी मुझसे मा कसम एक मिनट, मैं बता रहा हूँ आपको वह लड़की वाली बात मैंने कही थी पर, पर पर क्या? पर भाग यूसी ब्राउजर पर आप एंजोई कर सकते हैं फन एंड ट्रेंडिंग वीडियो तो अभी डाउन्डोड करें यूसी ब्राउजर एप लिंक डिस्क्रिप्शन में है बाबाई लव यू